Hello friends, welcome to my channel GK cafe. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टैटिक जीके का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक famous artist, प्रमुख कलाकार, और ये ssc का मोस्ट रिपीटेड टॉपिक है। कंसिस्टेंटली इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और रेलवे में भी पूछे जाते हैं। अगर आप देखेंगे तो सारे इंपॉर्टेंट जो कलाकार हैं मैं इसमें डिस्कस करूंगा। और देखिए इसमें मैंने रेलवे और ssc में जो पूछे गए हैं सारे famous artist उनको कंपाइल करके इसमें मैंने ऐड किया है। आप यूट्यूब पे सर्च मारेंगे इस वीडियो को तो कहीं नहीं मिलेगी, बिकॉज यूट्यूबर जो होते हैं वो नॉर्मली इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, बिकॉज उनको ऊपर से जो मेनली मिलते हैं आपको, जैसे डांस फॉर्म हो गए, बुक्स एंड ऑथर्स हो गए, इसी पे वीडियो मिलती हैं। बट इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंसिस्टेंटली। अगर आप ssc के प्रीवियस ईयर्स पे काम करते हैं तो आपको पता होगा। अच्छा, ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है, इसके बाद मैं दूसरा पार्ट लेकर आऊँगा। इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगा क्योंकि लंबी वीडियो होने से बोर हो जाती है, ठीक है। और इससे पहले मैं बुक्स एंड ऑथर्स का टॉपिक लेके आ चुका हूँ, पूरा कंप्लीट करा दिया मैंने। आप मेरे चैनल पर जाके मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं बुक्स एंड ऑथर्स के टॉपिक को, ठीक है। तो वीडियो को लंबा ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जाकिर हुसैन है, कौन है ये? बहुत फेमस कलाकार है, आपने इनको टीवी वगैरह पे भी देखा होगा, बहुत ही आ, कहते हैं बहुत रेनाउंड पर्सन है ये। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट तबला वादक है ये, जिनको ऐड वगैरह में भी आपने देखा होगा। देखिए किनके बेटे थे ये? अल्लाह रखा। किनके बेटे? अल्लाह रखा, इनके बेटे थे। और ये भी तबला वादक थे, बट देखिए पिता से ज़्यादा इन्होंने नाम कमाया, ख्याति इनकी सबसे ज़्यादा रही है। इनके पिता एक फेमस कलाकार थे, बट इनका नाम कुछ ज़्यादा ही सर्वोच्च बोला जाता है तबला वादक के रूप में। और देखिए इनके पूरा पिता का पूरा नाम क्या था? अल्लाह रखा कुरैशी, उनके ये पुत्र थे जाकिर हुसैन। अच्छा, जाकिर हुसैन को कंफ्यूज मत कीजिएगा डॉक्टर जाकिर हुसैन के साथ, वो भारत के थर्ड राष्ट्रपति थे। बट देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के फर्स्ट मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे, तो कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन। इतना याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ssc में कई बार पूछा गया है, ठीक। नेक्स्ट है हमारा शंभू महाराज किस लिए प्रसिद्ध हैं? बहुत ही फेमस नाम है इनका भी। और इसका राइट आंसर हो जाएगा कथक। ये कथक सिखाते थे और कथक के बहुत बड़े डांसर रह चुके हैं ये। और देखिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कथक किस राज्य का नृत्य है, किस राज्य से रिलेटेड है, तो कहाँ का? यूपी का, उत्तर प्रदेश का। अच्छा, इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा कथकली के साथ, क्योंकि कथकली है केरल का, दोनों में मिसमैच मत कीजिएगा। और शंभू महाराज बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ये रेलवे के एग्जाम में खासकर पूछा गया है, तो इतना नाम याद रखिएगा इनका। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा भीमसेन जोशी किस लिए प्रसिद्ध है? बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, अगर आपने देखा होगा। ssc में खासकर पूछा गया है, ssc के CHSL 2018, CGL 2013 और ऐसे ही कई एग्जाम में पूछा गया और रेलवे में भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन। पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी इनका पूरा नाम था। और ये इसका राइट आंसर क्या है? गायक, जैसे मैंने बताया बहुत फेमस गायक रहे हैं ये, तो इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हेमा मालिनी किस नृत्य से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फोर्थ भरतनाट्यम।
और ये क्वेश्चन इनसे ऐसा घुमा के पूछा गया कि मोस्टली बच्चों ने गलत किया था और मैंने भी किया था क्वेश्चन, क्योंकि मुझे पता ही नहीं था। बट देखिए नॉर्मली अगर हम जानते हैं इनके बारे में थोड़ा, क्योंकि भरतनाट्यम से क्यों रिलेटेड है, क्योंकि मद्रास की हैं, इनका जन्म मद्रास तमिलनाडु में हुआ था इसलिए। और भरतनाट्यम कहाँ का है, ये लोक नृत्य कहाँ का है, ये तमिलनाडु का, ठीक है। तो हेमा मालिनी। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछा गया था इनसे रिलेटेड ssc के एग्जाम में cgl 2015 में कि ड्रीम गर्ल से किस अभिनेत्री को बॉलीवुड में जाना जाता है, किनको जाना जाता है, हेमा मालिनी जी को, ठीक है। तो ये ssc cgl 2015 में पूछा गया था और ssc ने इसको बाद में कई लोगों ने आरटीआई लगाई कि ये क्वेश्चन कैसा है जो रेलेवेंट नहीं है हमारे एग्जाम के प्रोस्पेक्टस से, तो इसको ssc ने इसको फिर दोबारा से इसमें सभी बच्चों के मार्क्स को ऐड किया था, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा एंजोली एला मेनन किस लिए प्रसिद्ध है, बहुत ही फेमस नाम है, ये पेंटर है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा, चित्रकारी करते हैं। और देखिए ये इतने फेमस क्यों है, क्योंकि ssc में दो बार क्वेश्चन पूछा गया इनसे रिलेटेड और रेलवे के एग्जाम में भी, क्योंकि देखिए इनकी एक पेंटिंग थी यात्रा जो 2006 में इन्होंने बनाई थी, उसको Asian art museum of San Francisco में जगह मिली थी, बहुत ही बड़ी बात हुई है। और जो पेंटिंग मिली थी और यूरोपियन कंट्री में इनका नाम बहुत ज़्यादा रहा है, ठीक है। तो कहाँ की थी, पश्चिम बंगाल की, ये भी याद रखिएगा क्योंकि रेलवे के एग्जाम में एक बार पूछा गया है कौन से स्टेट से बिलोंग करती है ये, पश्चिम बंगाल से, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पाब्लो पिकासो किस लिए प्रसिद्ध है। देखिए इनका कई जगह नाम आता है पैब्लो पिकासो, कई जगह आएगा पाब्लो, बट इनका एक्चुअल नाम है पैब्लो पिकासो, तो याद रखिएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट चित्रकारी, बहुत बड़े पेंटर रहे हैं ये अपने टाइम के। और देखिए एक ssc cgl 2019 में पूछा गया था इनसे रिलेटेड क्वेश्चन कि पैब्लो पिकासो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, किस कंट्री के, तो कहाँ के थे ये, स्पेन के। और इनका नाम इसलिए इतना फेमस है क्योंकि इनकी जो पेंटिंग रही ना आज तक की बहुत महंगी पेंटिंग्स में से इन्हीं का नाम रहता है ज़्यादातर, तो इतना इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखिएगा क्योंकि ssc में दो तीन बार पूछा गया है। तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा जामिनी राय किस क्षेत्र से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चित्रकारी, पेंटर, बहुत फेमस पेंटर। और कहाँ के थे ये, पश्चिम बंगाल के। कहाँ के थे, पश्चिम बंगाल के, ये भी याद रखिएगा जामिनी राय। और देखिए किन के शिष्य थे ये, ये अविंद्रनाथ ठाकुर। जैसा कि मैंने आपको बताया किन के शिष्य थे ये, अविंद्रनाथ ठाकुर के। अविंद्रनाथ ठाकुर भी पश्चिम बंगाल के थे। और ये किन के थे, ये रविन्द्रनाथ टैगोर के भतीजे। और देखिए इसलिए फेमस हुए क्योंकि उन्होंने एक भारत माता पेंटिंग बनाई थी 1905 में, 1905 में, इसलिए इनका नाम ज़्यादा विख्यात हुआ था। और देखिए पेंटिंग क्या थी, भारत माता पेंटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये उस समय जब स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था ब्रिटिशों के खिलाफ इंडिया का, तो उस समय इन लो-, इससे बहुत इंस्पायर हुए थे लोग इस पेंटिंग को देखे इनकी, ठीक है। तो इतना इंपॉर्टेंट है। और ssc में पूछा गया है कि भारत माता पेंटिंग किन्होंने बनाई, अविंद्रनाथ ठाकुर ने या अविंद्रनाथ टैगोर ने। और देखिए इनसे इंटरेस्टिंग टॉपिक क्या है कि ये रविंद्रनाथ टैगोर के भतीजे थे, बट इनका नाम यूरोपियन कंट्री में सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर से पहले फेमस हो चुका था। जैसे मैं आपको पहले रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में बता देता हूँ, फेमस चीज़ें जो इनके बारे में। रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में क्या है, देखिए इनकी गीतांजलि बुक थी 1913 में, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला और ये एशिया के पहले व्यक्ति थे जिनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था साहित्य के क्षेत्र में।
और 1913 में मिला था, ये भी आपको बता दें। इनके पास एक टाइटल था गुरुदेव, ये भी पूछा जाता है कि गुरुदेव से किनको जाना जाता है, तो रविंद्रनाथ टैगोर को। देखिए रविंद्रनाथ टैगोर एक ऐसे एकमात्र व्यक्ति है जिन्होंने दो राष्ट्र के राष्ट्रगान लिखे। कौन कौन से? एक तो आपको पता होगा जनगण मन और अमार सोनार बंगला। ये कहाँ का नेशनल एंथम है? बांग्लादेश का। ये भी पूछा गया एग्जाम में ssc के। तो ये अकेले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने दोनों के लिखे थे। कहाँ से थे? पश्चिम बंगाल के, ये भी आपको पता ही होगा। अच्छा, 1915 में इनको जॉर्ज पंचम ने नाइटहुड की उपाधि दी थी। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि नाइटहुड की उपाधि किनके पास थी, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर के पास। और यही ऐसे व्यक्ति थे। अच्छा, एक और बात बता देता हूँ, रविंद्रनाथ टैगोर जी को जो नाइटहुड की उपाधि मिली थी, इन्होंने 13 अप्रैल 1919 में इसको त्याग दिया था, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इससे बहुत विचलित होकर, निराश होकर, इन्होंने नाराज होकर इसको, इसको त्याग दिया था, ठीक है। और यही थे व्यक्ति जिन्होंने महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि प्रदान की थी, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और देखिए मैं आपको बता रहा था कि रविंद्रनाथ ठाकुर, इनका नाम जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, गीतांजलि जब इन्होंने बुक ली थी, लिखी थी, तो इनका पश्चिमी देशों में, यूरोपियन कंट्री में बहुत फेमस नाम रहा, बट इनसे पहले ही विख्यात हो चुके थे रविंद्रनाथ ठाकुर। ये थोड़ा फैक्ट, इंटरेस्टिंग फैक्ट है, आप पढ़िएगा कभी इनके बारे में, ठीक है। तो इतना याद रखना है हमको रविंद्रनाथ ठाकुर के बारे में। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा लियोनार्डो दा विंची किस लिए प्रसिद्ध है? इनका नाम सुपर इंपॉर्टेंट। अगर आप, आ, फॉरेनर आर्टिस्ट के बारे में अगर आप थोड़ा पढ़ते होंगे, फेमस पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ते होंगे फॉरेनर, तो इनका नाम सबसे ऊपर बोलता हूँ मैं पेंटिंग की लाइन में या चित्रकारी के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चित्रकारी, पेंटर थे बहुत बड़े लियोनार्डो दा विंची। और इनकी एक फेमस पेंटिंग आपको मोस्टली सभी को पता होगी कि इन्होंने मोनालिसा की बनाई थी। ये ssc के एग्जाम में पूछा जा चुका है 2-3 बार, बट एक क्वेश्चन और पूछा गया था। इनकी दो फेमस पेंटिंग है, दूसरी है द लास्ट सपर। कौन सी? द लास्ट सपर पेंटिंग भी इन्हीं की है। पूछा गया था कि द लास्ट सपर पेंटिंग किनकी है, तो लियोनार्डो दा विंची की। और देखिए इनसे पूछा जाता है किस कंट्री से बिलोंग करते हो, तो इटली के। कहाँ के थे? इटालियन थे ये, इतना याद रखिएगा। और पेंटर थे। सारे फैक्ट बता दिए मैंने आपको। देखिए मोनालिसा से रिलेटेड मैं आपको 2-3 इंटरेस्टिंग पॉइंट बता देता हूँ जिससे आपको याद रहने में आसानी रहेगी। देखिए मोनालिसा जो आज तक इन्होंने बनाई है, ऐसे क्रिएटिव, अ, माइंड थे इनका पेंटिंग के लाइन में कि इन्होंने इसको 4 साल में बनाया, पहली बात। दूसरी बात, इनको जब ये बना रहे थे ना तो 51 ईयर्स के थे ये ओल्ड, उस समय उतनी इनकी एज थी 51 साल के। बट इन्होंने इनके अकॉर्डिंग अभी आज तक ये फैक्ट मिलते हैं कि इनके हिसाब से इन्होंने मोनालिसा का जो पेंटिंग था इनके हिसाब से पूरा नहीं हुआ था। और अगर आप पेंटिंग को देखेंगे ना तो आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि ये अधूरी पेंटिंग है, ऐसा लगता है प्रॉपर इन्होंने एक तरीके से इसको बना रखा है, प्लानिंग के साथ बनाया था। बट इनके अकॉर्डिंग इन्होंने इस पर पूरा काम नहीं किया था, इस पर और काम करना था। बट आज तक इस पर रिसर्च चल रहा है, इतना रहस्यमय ये पेंटिंग बनाई इन्होंने। अगर इस पेंटिंग को देखते हैं तो पास से कहीं देखें तो मुस्कुराती हुई दिखती है लेडी जो दिख रही है मोनालिसा पेंटिंग, और कई जगह दिखती है थोड़ा सा अगर हम, अ, साइड बाय साइड देखें तो कई बार उदास दिखती है।
और ये भी कहा जाता है कि इस पेंटिंग को अगर हम कहीं से भी देखें ना तो ये ऐसा लगता है कि हमारी तरफ ही देख रही है, ठीक है। इतने बारीकी से इन्होंने इस पेंटिंग को बनाया था। तो आज तक की ये, और दूसरी बात क्या, मोनालिसा पेंटिंग आज तक की सबसे महंगी पेंटिंग मानी जाती है, बहुत ही फेमस पेंटिंग है इसलिए तो इतना याद रखिएगा। वैसे इंटरेस्टिंग टॉपिक हमें पढ़ते रहने चाहिए, थोड़ा माइंड क्रिएटिव रहता है इससे, ठीक है। तो मैंने तो ऐसे पढ़ा था तो थोड़ा आपके साथ शेयर कर दिया कि इंटरेस्टिंग नॉलेज भी रहनी चाहिए नॉलेज के साथ साथ, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं। सो नेक्स्ट है अमृता शेरगिल किस क्षेत्र से संबंधित है, ये भी पेंटर रही हैं, बहुत फेमस नाम है। देखिए ssc में दोबारा क्वेश्चन रिपीट हुआ, बट अलग तरीके से पूछा गया कि अमृता शेरगिल किस कंट्री से बिलोंग करती थी, कहाँ से थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हंगरी, हंगरी के बुडापेस्ट से, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन कोई भी घुमा के पूछे जाते हैं, दोनों टाइप से पूछे गए तो दोनों बता दिए मैंने आपको अमृता शेरगिल के बारे में। नेक्स्ट हमारा अल्लाह रखा किस क्षेत्र से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तबला वादक। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था जाकिर हुसैन के पिता रहे हैं ये, और इनके जो बेटे थे जाकिर हुसैन, उन्होंने इनसे भी ज़्यादा नाम कमाया, इतने फेमस कलाकार रहे हैं। इनका पूरा नाम क्या था मैंने आपको बताया, अल्लाह रखा कुरैशी। तो इतना फैक्ट है इंपॉर्टेंट, और ये ssc में खासकर पूछा गया इसलिए मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि इतना इंपॉर्टेंट नाम है ये अल्लाह रखा, ठीक है। तो याद रखिएगा ssc और रेलवे में खासकर पूछे गए क्वेश्चन। तो देखिए आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैंने इसलिए इसको इतने पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ, सेकंड पार्ट में आने वाला, क्योंकि देखिए ज़्यादा लंबा करने से वीडियो बहुत बोरिंग हो जाती है, कई लोग इस पर ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं देते, तो इसलिए मैंने छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करा है। सेकंड पार्ट लेकर आऊँगा जल्दी इसके ऊपर। सबसे ज़्यादा कमेंट इसी चीज़ को लेकर आ रहे थे कि आप इसको लेकर आइए आर्टिस्ट के ऊपर, क्योंकि मैंने अपने नोट्स आपको दिखाए थे, उस नोट्स में आपने देखा था, तो ये कर लेते तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा, क्योंकि ssc में मोस्टली पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लेकर आता रहता हूँ, खासकर ssc को लेके। So thank you.